नमस्कार दोस्तो. और ताइम मानी से आपका सुवागClत है, आईये दोस्तो. आज हम आपको बताएंगे छोले किस तरह बनाया जाती है. तो आईये दोस्तो आफ आफ को बताते हैं छोले के लिए हमें किन जीजों क्या अश़िकता होगी? ये हमें 5-6 घंटे के लिए छोले भिगोने हैं देखे दोस्तों मैंने अब भी ये पानी में भिगो रखी हैं छोटे कटे हुए प्याज, दो टी माटर अश्कतानुसार अगर आप चाहो तो तीन भी ले सकते लेकिन मैंने दो टी माटर लिए हुए हैं दोस्तों ये मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं इस भी हमने लिया है हाल्दी पाउडर, आश्कतानुसार नमक, गरम मसाला ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं तेज पत्ता, लोंग और काली मिच अब दोस्तों सबसे पहले हम अपने छोलो को बोईल कर लेते हैं, उसके लिए हमें कुकर लेना होगा, अब मैं अपने कुकर के अंदर छोले डाल दूगी, और इसमें एक गलास पानी डाल दूगी, ताकि हमारे छोले अच्छे से बोईल हो जाए, देखे दोस्तों, अब मैं आपने छोलो को अच्छे से बोईल कर लूँगी, देखे दोस्तों मैंने छोलो को गैस पर रख दिया है, अब हम इसको अच्छे से बोईल होने देंगी, देखिए दोस्तो हमने अपने कोकर में चार सेटी लगवा ली है जब तक यह अच्छी से बोईल होकर तयार होते हैं तब तक हम इसका पेश तयार कर लेते हैं तो दोस्तो अब मैं आपको बताती हूँ छोलो के तड़की के लिए हमें किन किन चीजों क्या आशिकता होगी देखिए दोस्तो मैंने इन टेमाटरों को मिक्सी में पीस लिया है मैंने प्याज को भी अच्छे से मिक्सी में ग्रेंड कर लिया है और यह कटा हुआ धनिया अब मैं आपको बताऊंगी आपको किस त्रय तरका लगाना है सिबसे पहले मैं अपनी कड़ाई में ओइल डालूँगी देखे दोस्तो मैंने अपनी कड़ाई में तीन बड़ी चमज तेल डाल लिया है दोस्तो ये मैंने रिफाइंड ओई लिया है आप चाहो तो सरसु का तेल भी ले सकते हो या घी का इस्तमाल भी कर सकते हो आप तोस्तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाल दूगी और थोड़ा सा खड़ा मसाला डाल दूगी दोस्तो जब तक यह अच्छी से पक रहे हैं तब तक हम इसे हलका सा हिला देते हैं दोस्तो तेज पता डालने से हमारी सबजी काफी खुश्बूदार और काफी अच्छी हो जाती है और लोंग से भी हमारी सबजी में काफी अच्छे खुश्बूदार आती है यह दोस्तो ओप्षिनल है आप डालना चाहों तो डाल सकते हो अब मैं अपने प्याज को अपने छोग के अंदर डाल दूँगी इसे हलका सा हिला देते हैं दोस्तो हमने प्याज के अंदर ही लैसुन और अधरक पीछ ली थी अब दोस्तो मैं इसे बहुत अच्छे से ब्राउन कलर का करूँगी ताकि हमारी सब्जी का अच्छा कलर आसकी देखे दोस्तो मेरे प्याज ब्राउन कलर की हो चुकी है हमें इसे ज्यादा नहीं पकाना है जब तक हमारे टमाटर अच्छे से पख नहीं जाते तब तक हम इसे अच्छे से बॉल करते रहेंगे ज्ँखिए दोस्तो मैं इसमें थोड़ी हल्दी डाल दूगी और गरम मसाल्या पॉड़र डाल डाल अब मैं इसे थोड़ी सी देर के लिए पका लूँगी ताकि हमारे पेष्ट बहुत अच्छा बन सके इसे हम लो फ्लेम पर ऐसे ही बॉइल होने देंगे देखे दोस्तो हमारे पेष्ट का कलर कितना प्याराया हुआ है हमारे छोली अच्छे से बॉइल हो चुकी है अब हम इन्हें अपने छोक के अंदर डाल देंगे देखे दोस्तो मैंने इसे अपने छोक के अंदर डाल दिया है यह अच्छे से अब हम इने मेक्स कर लेंगे देखे दोस्तों आप देखते हैं हमारे छोलो का रंग कितना चाया हुआ है देखे दोस्तों अब मैं इसके अंदर थोड़ा नमक डाल दूगी नमक आप अपने स्वादन सार डाल लीजिएगा और अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी देखे दोस्तों बिलकुल हलवाई जैसे छोली बनकर हमारे तयार हो चुकी है यह छोली बहुत स्वादिष्ट और अच्छे बने हुए हैं और इनका कलर भी देखे दोस्तों कितना प्याराया हुआ है दोस्तो अब हम कुछ देर के लिए अच्छी से बॉइल होने देंगे देखे दोस्तो मेरे छोले धीरी धीरे बॉइल होने लगे हैं अब मैंने थोड़ा सा हिला देती हूँ दोस्तो अगर लो फ्लेम पर आप इसी थोड़ी देर के लिए बॉइल होने देंगे तो आपके छोली बहुती स्वादिश्ट और अच्छे बनेंगी देखे दोस्तो हमारे छोली अब बोईल हो रही है अब हम इसी थोड़ी देर के लिए लो फ्लेम पर इसी तरह उबा लेंगी ताकि हमारे छोली और भी टैस्टी बन जाए हमारे छोली बन कर तयार हो चुके है दोस्तो ये बहुती स्वादिश्ट और बहुती अच्छे बने हुए है और दोस्तो अब मैं इसी सेर्व करूँगे देखे दोस्तो हमारे छोली बन कर तयार हो चुके है इनका कलर भी कितना प्यारा हुआ हुआ है अब दोस्तों मैं इसकी गानेश के लिए इनके उपर थोड़ा सा धनिया डाल दूंगी देखें दोस्तों हमारे छोली बन कर तैयार हो चुकी है दोस्तों इसी तरह इस रेसिप को आप घर पे बनाएएगा और अपने बच्चों को खिलाएगा आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी और दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह आप हमें जरूर बताएं दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजी अपनी दोस्तों में शेयर कीजी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों अगली एक नई वीडियो में फिर आपसी मुलाकात होगी तब तक के लिए बाई बाई